आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हमें क्वेश्चन गिवन है by what least number 3600 must be multiplied to make it a perfect cube. तो सबसे पहले हम लोगों को इसका प्राइम फैक्टराइजेशन फाइंड करना पड़ेगा एंड प्राइम फैक्टराइजेशन में इसके जो प्राइम फैक्टर्स होंगे उनके ट्रिपलेट एग्जिस्ट करने चाहिए परफेक्ट क्यूब के लिए। तो 2 से 1800, 2 से 900, 2 से 450, 2 से 225। अब 3 से 75, 3 से 25, 5 से 5 एंड 5 से 1। दैट मीन्स इसके जो प्राइम फैक्टर्स हो जाएंगे वो क्या हो जाएंगे, 3600 इज इक्वल टू, ये तीनों को हम लोग एक ट्रिपलेट ले सकते हैं, 2 cube into 2 into 3 square into 5 square. हमारे पास सिर्फ और सिर्फ एक ही ट्रिपलेट है, तो हमें इसका ट्रिपलेट बनाने के लिए 2 स्क्वायर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, इसका ट्रिपलेट के लिए 3 से और इसका ट्रिपलेट के लिए 5 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो हम लोगों के पास आ जाएगा hence the required number, required number is equal to 2 square into 3 into 5, that is equal to 2 square is 4, 4 3 जा 12, 12 5 जा 60। तो 60 is the least number by which we can multiply 3600 and make it a perfect cube. तो ऑप्शन 1 करेक्ट हो जाएगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।